Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित फ़र्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2024 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार फर्स्ट पेपर के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने उनतीस मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें तीस नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, कुल पिचहत्तर प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं और हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। दोस्तों, रोजाना आपको एक मॉडल पेपर का टेस्ट है वो अवश्य देना है और अगर आप पीछे हैं तो दो या तीन मॉडल पेपर का टेस्ट देकर रोजाना आप हमारे साथ में चल सकते हैं। अगर आपने पिछले उनतीस मॉडल पेपरों का अगर टेस्ट नहीं दिया है तो दोस्तों आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा फ़र्स्ट Grade Model Paper 2024 के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिलेगा, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना मॉडल पेपर नंबर तीस। देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न,
बालकों का मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 देश में लागू हुआ। दोस्तों बताइए, ये अधिकार है ये देश में कब लागू हुआ? इसको आरटीई भी बोलते हैं, ठीक है, आरटीई 2009 भी क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं, ठीक है, आरटीई 2009। दोस्तों ये जम्मू कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण देश में ये 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया था। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर 2 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर सेकंड नंबर का प्रश्न है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का बालकों का अधिकार अधिनियम के अनुसार शिक्षकों को किस कार्य के लिए नहीं लगाया जा सकता? बताइए, शिक्षकों को किस कार्य के नहीं के लिए नहीं लगाया जा सकता? दोस्तों देखिए, 10 वर्ष पश्चात होने वाली जनगणना में इसमें लगाया जा सकता है, आपदा राहत कार्य में भी लगाया जा सकता है, चुनाव संबंधी कार्य में भी लगाया जा सकता है। यहाँ पे पल्स पोलियो पोलियो कार्यक्रम में शिक्षकों को नहीं लगाया जा सकता। यहाँ पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ठीक है। इसमें आंगनबाड़ी कार्यकर्ता ये इनको लगाया जाता है पल्स पोलियो कार्यक्रम में, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे 3 नंबर का प्रश्न है, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 दिव्यांग बच्चों की निःशुल्क शिक्षा के अधिकार को सुनिश्चित करता है। बताइए, दिव्यांग बच्चों की निःशुल्क शिक्षा के अधिकारों को सुनिश्चित करता है। दोस्तों कौन से वर्ष से कौन से वर्ष तक के लिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 6 वर्ष से 18 वर्ष तक के लिए। तो यहाँ पर अपना इसमें 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 4 नंबर का प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम का राजस्थान में नाम क्या है? शिक्षा का अधिकार अधिनियम का राजस्थान में नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है बताइए क्या नाम है राजस्थान में इसका? राजस्थान में इसका नाम है राजस्थान निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार नियम 2011, ये नाम है दोस्तों इसमें राजस्थान में। ठीक है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए यहाँ पर पाँच नंबर का प्रश्न है, बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा कानून 2009 के निम्नांकित में से किस भाग को बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा कानून 2019 द्वारा संशोधित किया गया? बताइए। बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा कानून 2009 के निम्नांकित में से किस भाग को बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा कानून 2019 द्वारा संशोधित किया गया? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भाग 16। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भाग 16। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर का प्रश्न है, राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल की स्थापना की गई। राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल की स्थापना की गई। दोस्तों ये स्थापना की गई थी कब? राइट आंसर हो जाएगा 21 मार्च 2005 को राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल की स्थापना की गई। यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सात नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, विद्यालय में कार्यरत सभी लोगों के अवकाश का विवरण होता है। विद्यालय में कार्यरत सभी लोगों के अवकाश का विवरण होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये अवकाश पंजिका में होता है सभी लोगों के अवकाश का विवरण। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अवकाश पंजिका में होता है। ठीक है, आगे देखिए आठ नंबर का प्रश्न है, वर्तमान संदर्भ में शैक्षिक प्रशासन की विशेषता है। वर्तमान संदर्भ में शैक्षिक प्रशासन की विशेषता है, तो वो विशेषता क्या है? वो विशेषता देखिए, शैक्षिक प्रशासन एक मानवीय प्रक्रिया है, बिल्कुल सही है। शिक्षा प्रशासन का स्वरूप विकेंद्रीकरण एवं केंद्रीकरण दोनों में पाया जाता है, बिल्कुल सही है। शिक्षा प्रशासन की रचना उसके मानव तत्वों द्वारा होती है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किस संकेतन, यहाँ पे देखिए सॉरी, किस संकेतक में यह मापन किया जाता है कि क्या कार्यक्रम के अपेक्षित लक्ष्य प्राप्त हुए या नहीं? बताइए, किस संकेतक में यह मापन किया जाता है कि क्या कार्यक्रम में अपेक्षित लक्ष्य प्राप्त हुए या नहीं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है निर्गत संकेतक। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, निर्गत संकेतक। आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न है, शैक्षिक पर्यवेक्षण शिक्षण को सुधारने के लिए एक सुनियोजित कार्यक्रम है, ये कथन है। शैक्षिक पर्यवेक्षण शिक्षण को सुधारने का एक सुनियोजित कार्यक्रम है, ये कथन किसका है? ये कथन है दोस्तों एडम्स एवं डिक्के का ये कथन है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा।
ग्यारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, प्रबंधक ग्रेड संकल्पना का संबंध किससे है? प्रबंधक ग्रेड संकल्पना का संबंध किससे है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ब्लैक तथा माउंटेन से संबंधित है। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। बारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, संस्थागत नियोजन के सह शैक्षिक क्षेत्र में शामिल विषय है। संस्थागत नियोजन के सह शैक्षिक क्षेत्र में शामिल विषय है, तो वो विषय कौन सा है? वो विषय देखिए, बाल सभा का आयोजन, अध्यापक अभिभावक संघ, शारीरिक शिक्षा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। ठीक है, आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक बच्चे की विलक्षणता नहीं है जिसके माता-पिता अधिनायकवादी हैं? निम्नलिखित में से कौन एक बच्चे की विलक्षणता नहीं है जिसके माता-पिता अधिनायकवादी हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें दोस्तों स्वतंत्र। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, स्वतंत्र। आगे देखिए चौदह नंबर का प्रश्न है, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के संगठनात्मक ढांचे में राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्यों की संख्या कितनी होती है? राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के संगठनात्मक ढांचे में राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सत्रह होती है। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सत्रह होती है। पंद्रह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, गतिविधि आधारित शिक्षण तथा व्यापक एवं सतत मूल्यांकन प्रक्रिया के क्रियान्वयन के समन्वित कार्यक्रम के अंतर्गत सर्वोच्च नीति निर्धारण समिति है। तो सर्वोच्च नीति निर्धारण समिति है तो वो कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है परियोजना परिचालन समिति, परियोजना परिचालन समिति। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये पंद्रह प्रश्न मैंने आपको शैक्षिक प्रबंधन से संबंधित करवाए हैं। अब अपन पांच प्रश्न हैं वो दोस्तों राजस्थान भूगोल से संबंधित पढ़ेंगे। ठीक है, बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे अपन चल रहे हैं। पूर्णतः एन सी ई आर टी पर ये आधारित है मॉडल पेपर। ठीक है, टेस्ट आपको पूरा देना है और वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों अब यहाँ पे छप्पन का मैदान स्थित है। दोस्तों ये छप्पन का मैदान है स्थित है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये प्रतापगढ़ बांसवाड़ा के बीच ये छप्पन का मैदान है, ये स्थित है। इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, प्रतापगढ़ बांसवाड़ा के बीच ये छप्पन का मैदान स्थित है। ठीक है, याद रखना। आगे देखिए यहाँ पर सत्रह नंबर का प्रश्न है। देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से क्या करना है, सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में खनिज है और सूची सेकंड में क्या है, स्थान दे रखा है। दोस्तों अपने को बताना है कि कौन से खनिज का उत्पादन कहाँ पर होता है। देखिए ग्रेनाइट, दोस्तों ग्रेनाइट का जो उत्पादन है वो दोस्तों अजीतगढ़ सीकर में होता है। कहाँ पर होता है? अजीतगढ़ सीकर में। ठीक है, चूना पत्थर का जो उत्पादन है ये दोस्तों सोनू जैसलमेर में होता है। कहाँ पर होता है? सोनू जैसलमेर में, ठीक है। गिया पत्थर का जो उत्पादन है ये दोस्तों देपुरा उदयपुर में होता है, देपुरा उदयपुर में होता है। और रॉक फॉस्फेट का जो उत्पादन है वो दोस्तों माटोन उदयपुर में होता है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है तीन दो एक चार, तीन दो एक चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन दो एक चार। आगे देखिए अट्ठारह नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, ठीक है। दोस्तों सूची फर्स्ट में पशु की नस्लें दे, सॉरी पशु दे रखी है और सूची सेकंड में पशु की नस्लें दे रखी है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर देखिए गाय की नस्ल, दोस्तों गाय की नस्ल कौन कौन सी होती है? तो दोस्तों गिर, राठी, थार पारकर, कांकरेज, मालवी, सांचोरी, मेवाती, ये क्या होती है? ये गाय की नस्लें होती है। तो यहाँ पर देखिए पहले का हो जाएगा दूसरा, राठी, गिर, थार पारकर दे रखा है, ठीक है। भैंस, दोस्तों भैंस की नस्लें कौन कौन सी होती है? तो दोस्तों मुर्रा, सूरती, मेहसाणा, जाफराबादी, ये क्या होती है दोस्तों? ये भैंस की नस्लें होती है। तो दोस्तों ये इसमें देखिए इसमें तीसरा आ जाएगा ये, ठीक है, ये तीसरा कर लेना है यहाँ पे, ये तीसरा है। अब देखिए भेड़, भेड़ की नस्लें कौन कौन सी होती है? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा नाली, पुंगल, मगरा, चोकला, सोनाड़ी, जैसलमेरी, खेड़ी, मारवाड़ी, ये क्या है? ये दोस्तों भेड़ की नस्लें हैं। तो यहाँ पर देखिए नाली, पुंगल, मगरा दे रखा है, ठीक है, ये भेड़ की नस्लें हैं। बकरी की नस्लें हैं वो दोस्तों यहाँ पर देखिए लोही, बारबरी, जमुनापुरी, ठीक है, ये क्या है? बकरी की नस्लें हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दो तीन चार एक, दो तीन चार एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना। आगे देखिए राजस्थान में जेट्रोफा आधारित बायोडीजल प्लांट अवस्थित है। राजस्थान में जेट्रोफा आधारित बायोडीजल प्लांट अवस्थित है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, बताइए कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों झामरकोटड़ा उदयपुर में। दो नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। कहाँ पर है? झामरकोटड़ा उदयपुर में, ठीक है। आगे देखिए बीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। एक तरफ पर्यटन सर्किट है, दूसरी तरफ क्षेत्र है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, देखिए ब्रज मेवात सर्किट, ब्रज मेवात सर्किट, तो ब्रज मेवात के अंदर, ब्रज के अंदर कौन कौन से क्षेत्र आते हैं? तो दोस्तों आप सभी को पता है ब्रज के अंदर अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर आते हैं, ठीक है। उसके बाद में शेखावाटी क्षेत्र में, सॉरी शेखावाटी सर्किट के अंदर तो सीकर, चूरू और झुंझुनू आते हैं, ठीक है। मरु सर्किट के अंदर दोस्तों देखिए जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर आते हैं। और मेरवाड़ा सर्किट के अंतर्गत दोस्तों अजमेर, पुष्कर, मेड़ता, नागौर आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एक तीन चार दो, एक तीन चार दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर एक तीन चार दो कौन से में है? दो नंबर के ऑप्शन में है, तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
आगे देखिए, अब यहाँ पर दोस्तों देखिए पॉलिटिकल साइंस से संबंधित अपन यहाँ पे पांच प्रश्न पढ़ेंगे, ठीक है, 21 से लेकर 25 तक, बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग। देखिए, भारत की संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई में सबसे अधिक संख्या में कौन से प्रांत के सदस्य उपस्थित थे? तो सबसे अधिक संख्या में कौन से प्रांत के सदस्य उपस्थित थे? तो दोस्तों मद्रास प्रांत के सदस्य है वो उपस्थित थे सर्वाधिक संख्या में। तो यहाँ पर 3 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, यहाँ पे भारत के सर्वोच्च न्यायालय के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों कौन सा कथन इसमें सही नहीं है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। देखिए, संविधान की व्याख्या से संबंधित किसी मामले पर राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है, बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति है वो सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है, ये कथन बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए, राष्ट्रपति द्वारा मांगे जाने पर सर्वोच्च न्यायालय उन्हें परामर्श देने हेतु बाध्य है, ये कथन गलत हो जाएगा। दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के पास में ये अधिकार है कि जब राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से कोई सलाह या परामर्श मांगता है तो वो उसको देने के लिए बाध्य नहीं है, उसको मना भी कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा नंबर का कथन है वो अपना इसमें क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये असत्य कथन है, ठीक है। तीसरा देखिए, इसमें राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए परामर्श को मानने हेतु बाध्य नहीं है, बिल्कुल सही बात है। आगे देखिए, सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श अनुसार सरकार प्रस्तावित विधेयक में आवश्यक संशोधन कर सकती है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जो कि असत्य दे रखा है। आगे देखिए, मंत्रिपरिषद के सामूहिक उत्तरदायित्व से आशय है। मंत्रिपरिषद के सामूहिक उत्तरदायित्व से क्या आशय है दोस्तों? इससे आशय है कि एक मंत्री के विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास मत पारित हो जाने पर संपूर्ण मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना पड़ता है। ये होता है दोस्तों सामुदायिक सामूहिक उत्तरदायित्व है मंत्रिपरिषद के, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राज्यसभा का पूर्ववर्ती सदन था। राज्यसभा का पूर्ववर्ती सदन है वो कौन सा था? वो था दोस्तों काउंसिल ऑफ स्टेट। क्या नाम था? Council of state. तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कब किया गया? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन है ये कब किया गया? तो दोस्तों ये चौदह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को, चौदह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को दोस्तों राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन है ये किया गया। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अब यहाँ पर अपन पांच प्रश्न है वो जनरल साइंस से संबंधित करेंगे, ठीक है। देखिए, यदि दो अलग-अलग समूह के रक्त को आपस में मिला दिया जाए तो क्या समस्या होगी?
दोस्तों यदि दो अलग-अलग समूहों में, यानी कि दो अलग-अलग समूहों के रुधिर को आपस में मिला दिया जाए तो प्राप्तकर्ता रुधिर के सीरम में एंटीबॉडी दाता की लाल रक्त कणिकाओं पर एंटीजन पर हमला करेंगे, जिससे एग्लूट-, एग्लूटिनेशन की समस्या होती है। तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एग्लूटिनेशन। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इसकी समस्या होती है। आगे देखिए, नीचे दी गई वस्तुओं में से किसकी गतिज ऊर्जा सर्वाधिक है? तो किसकी गतिज ऊर्जा सर्वाधिक है? राइट आंसर हो जाएगा वो है द्रव्यमान टू एम बराबर, सॉरी द्रव्यमान टू एम तथा चाल थ्री we. तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, यहाँ पे परमाणु संरचना का प्लम पुडिंग प्रतिरूप दिया था, परमाणु संरचना का प्लम पुडिंग प्रतिरूप दिया था, तो ये किसने दिया था? राइट आंसर हो जाएगा थॉमसन ने दिया था। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, थॉमसन ने दिया था। उनतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, क्षारीय माध्यम में, देखिए क्षारीय माध्यम में फिनोप्थलीन सूचक का रंग होता है, क्षारीय माध्यम में फिनोप्थलीन सूचक का रंग होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गुलाबी। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा होता है? गुलाबी होता है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे तीस नंबर का प्रश्न है, आनुवांशिकी के जनक किसे कहा जाता है? आनुवांशिकी का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है, यानी कि जी जे मेंडल को आनुवांशिकी के जनक कहा जाता है। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए जनरल साइंस से संबंधित भी अपन ने यहाँ पे प्रश्न पढ़ लिए हैं। अब अपन पांच प्रश्न दोस्तों इंग्लिश से संबंधित यहाँ पर पढ़ेंगे। देखिए choose the correct passive from the following sentence, passive voice से संबंधित क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए they ate the people, sorry apple, they ate the apple. तो दोस्तों यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका पैसिव क्या होगा? इसका पैसिव हो जाएगा दोस्तों देखिए the apple was eaten by them. तो इसमें राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए सिनोनेम अपने को बताना है, choose the synonym of the given word. तो यहाँ पे सिनोनेम का मतलब समानार्थक शब्द अपने को बताना है। यहाँ पे देखिए पिस्टर, पिस्टर का मतलब क्या होता है? इसका मस्ट मतलब होता है दोस्तों सताना। क्या मतलब होता है? सताना या चिढ़ाना आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए दोस्तों इसका जो समानार्थक शब्द क्या हो जाएगा, इसका समानार्थक शब्द हो जाएगा दोस्तों इसमें देखिए अनोय, ठीक है, क्या हो जाएगा? अनोय। तो इसका राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। इसका मतलब भी क्या होता है? चिढ़ाना या सताना, इसका भी मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए चूज द अप्रोप्रिएट आर्टिकल्स और determiners to complete the sentence. अब अपने को यहाँ पर खाली स्थान भरना है, ठीक है, और इसमें प्रयोग दोस्तों आर्टिकल और डिटरमिनर्स का करना है। यहाँ पे देखिए the Amazon in Brazil is यहाँ पे खाली स्थान भरना है, लॉन्गेस्ट रिवर इन, फिर खाली स्थान भरना है साउथ अमेरिका। तो दोस्तों यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर देखिए इसमें लॉन्गेस्ट से पहले द का प्रयोग होगा, the longest river in South Africa. तो दोस्तों यहाँ पे इनके बाद में कुछ नहीं आएगा, यहाँ पे डैश का निशानी लगेगा। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, the Amazon in Brazil is the longest river in South America. तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर अपने को प्रीपोजिशन बताना है, ठीक है, प्रीपोजिशन अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैनी पास्ड भी हर बाइसिकल, बताइए दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे खाली स्थान में क्या आएगा, तो इसमें आएगा ऑन हर बाइसिकल। तो यहाँ पर चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पैंतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों, इसमें देखिए persons of niggardly habits the generous. तो दोस्तों यहाँ पर खालिस्तान में क्या आएगा, तो यहाँ पर आएगा दोस्तों इसमें क्या आएगा, इसमें आ जाएगा दोस्तों लाउथे, ठीक है। तो यहाँ पर अपना दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, लाउथे आएगा। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है दोस्तों घृणा करना, ठीक है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अब अपन पांच प्रश्न दोस्तों यहाँ पे हिंदी से संबंधित करेंगे, बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग अपन चल रहे हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना आपको टेस्ट देना है। आगे देखिए, निम्न में से किस शब्द का संधि विच्छेद सही है, निम्न में से कौन से शब्द का संधि विच्छेद सही है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ, देखिए महेश्वरीय, महाप्लस ऐश्वर्य, इसमें दोस्तों वृद्धि संधि का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा और ये बिल्कुल संधि विच्छेद भी बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे देखिए सैंतीस नंबर का प्रश्न है, किस विकल्प में विलोम युग में अनुचित है। बताइए विलोम युग में अनुचित यानी कि गलत कौन से में है, वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे व्यक्त का ग्रहित हो जाएगा, बिल्कुल सही है। यौवन का वार्धक्य हो जाएगा, ये भी बिल्कुल सही है। तामसिक का सात्विक हो जाएगा, बिल्कुल सही है। यथार्थ का दोस्तों परार्थ, इसमें क्या दे रखा है, गलत दे रखा है। दोस्तों यथार्थ का जो विलोम है वो या तो कल्पना होगा या आदर्श होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये गलत दे रखा है, चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्दों में उपसर्ग तथा प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है। बताइए किस विकल्प के सभी शब्दों में उपसर्ग एवं प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए परिपूर्णता और अधार्मिक के अंदर दोनों के अंदर दोस्तों उपसर्ग और प्रत्यय लगा हुआ है। जैसे अगर मैं यहाँ पे देखूं परिपूर्णता, परिपूर्णता का अगर मैं आपको देखिए अगर टुकड़े करूं तो क्या हो जाएगा दोस्तों, परि प्लस पूर्ण ठीक है, परि प्लस पूर्ण प्लस ता, इसमें ता क्या हो गया, ता दोस्तों इसमें प्रत्यय होगा, परि क्या हो गया इसमें उपसर्ग हो गया। और आगे देखिए अधार्मिक, ठीक है, तो इसमें अ प्लस धर्म प्लस इक, ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसमें अ तो क्या हो जाएगा उपसर्ग और इक क्या हो जाएगा इसमें प्रत्यय। तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, किस विकल्प में समश्रुत भिन्नार्थक शब्दों का अर्थभेद सही नहीं है? दोस्तों बताइए किसका अर्थभेद है वो सही नहीं दे रखा, वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे ऋत का मतलब होता है दोस्तों मौसम, ऋत का, ऋत या ऋतु का मतलब क्या होता है दोस्तों मौसम, और सही या सच्चा का मतलब होता है वर्ष का एक भाग, ठीक है, सॉरी इसके अंदर देखिए ऋत का मतलब होता है मौसम, ठीक है, और ऋतु का मतलब होता है वर्ष का एक भाग, ठीक है। और देखिए दोस्तों इसमें वसन, वसन का मतलब होता है कपड़ा और व्यसन का मतलब होता है बुरी लत, शोध का मतलब होता है शुद्धि और शोध का मतलब होता है दोस्तों इसमें संस्कार। यहाँ पर देखिए एक तो दे रखा है वृत्त और एक दे रखा है वृद्ध, ठीक है, वृंद। तो यहाँ पर देखिए वृत्त का मतलब यहाँ पे समूह दे रखा है जो कि गलत है, और यहाँ पे देखिए वृत्त का मतलब होता है डंठल और वृंद का मतलब होता है समूह है, यानी कि यहाँ पर उल्टा दे रखा है, ठीक है, होना चाहिए था डंडल पहले आना चाहिए था और समूह बाद में होता तो ये सही होता। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? दोस्तों इसमें देखिए शुद्ध वाक्य हो जाएगा मुझे पाठ याद करना है, ये वाक्य क्या है इसमें शुद्ध वाक्य है, तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इकतालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए यदि किसी संख्या का इकाई अंक x तथा दहाई का अंक y है तब संख्या क्या होगी? यदि किसी संख्या का इकाई का अंक x तथा दहाई का अंक y है तब संख्या क्या होगी? बताइए दोस्तों तब संख्या क्या होगी? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने अभी आपको बताया कि इकाई का अंक तो क्या है तो वो है x और दहाई का अंक क्या है दोस्तों वो है y। तो दोस्तों आप सीधा सा यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों दस वाई प्लस एक्स, ठीक है, तो यहाँ पर संख्या क्या होगी दस वाई प्लस एक्स, तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए यहाँ पे परिमेय संख्या की पहचान करना है दोस्तों, यहाँ पे परिमेय संख्या कौन सी है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं परिमेय संख्या अपन कैसे ज्ञात करेंगे। ये देखिए जीरो पॉइंट पैंतालीस के ऊपर बार का निशान लगा हुआ है, ठीक है, अब यहाँ पे परिमेय संख्या यही हो जाएगी दोस्तों, चार नंबर का ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। परिमेय संख्या अपन ज्ञात करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जीरो पॉइंट पैंतालीस यहाँ पर दे रखा है, इसके ऊपर बार का निशान लगा हुआ है, बार का निशान हटाएंगे तो दोस्तों क्या बन जाएगा ये, तो पैंतालीस बटे निन्यानवे हो जाएगा, ठीक है। अब इसको काट लीजिए तो नौ के नौ से दोस्तों ये पैंतालीस कट रहा है तो पाँच बार गया, ठीक है, और ये गया दोस्तों ग्यारह बार, तो पाँच बटे ग्यारह इसमें आ रहा है, तो यही अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। जीरो पॉइंट पैंतालीस के ऊपर जो बार का निशान लगा हुआ है यही अपनी परिमेय संख्या है, ठीक है। तियालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए यदि ए बी सी का माध्य एम हो तथा A B plus B C plus C A बराबर जीरो तो ए बी सी का माध्य है वो क्या होगा, वो दोस्तों अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों थ्री एम स्क्वायर, तो थ्री एम स्क्वायर है वो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ये ए बी सी का माध्य होगा, ठीक है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। चौवालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए ए के किस मान के लिए बहुपद four x cube minus a x square plus two x minus one और three x cube plus seven x square minus eight x plus a x minus one द्वारा भाग दिया जाता है तो समान शेषफल रहता है। तो दोस्तों समान शेषफल रहता है तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ, राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन बटा दो, इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए किसी बेलन के आधार का क्षेत्रफल 616 सेंटीमीटर तथा इसकी ऊंचाई 40 सेंटीमीटर हो तो बेलन के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करें। दोस्तों यहाँ पर देखिए पाई आर स्क्वायर बराबर 616 दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर अपने को सम, बेलन के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, उसके लिए सबसे पहले अपने को आर ज्ञात करनी पड़ेगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पाई आर स्क्वायर बराबर कितना दे रखा है 616, तो यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, देखिए 616, पाई का मान कितना होता है, पाई का मान कितना होता है तो दोस्तों बाईस बटे सात होता है, तो यहाँ पर उल्टा हो जाएगा दोस्तों सात बटे बाईस हो जाएगा, ठीक है। अब इसको काट लीजिए, इसको आप काटोगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा 196 आ जाएगा, और ये 196 है, ये आर स्क्वायर है दोस्तों, क्या है आर स्क्वायर है, तो ये किसका स्क्वायर है दोस्तों, ये 196, तो ये 14 का स्क्वायर है, किसका स्क्वायर है 14, यानी कि अपना इसमें आर बराबर कितने आ गया 14 आ गया, ठीक है, यानी कि त्रिज्या कितनी आ गई 14। अब दोस्तों इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल अपने को यहाँ पर ज्ञात करना है, तो दोस्तों बेलन के संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ का जो क्षेत्रफल होता है इसका सूत्र होता है दोस्तों दो इंटू पाई इंटू आर ब्रैकेट में फिर दोस्तों यहाँ पे अपने को ऊंचाई तथा त्रिज्या को जोड़ना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर देखिए दो इंटू बाईस बटे सात, बाईस बटे सात इंटू यहाँ पर चौदह तो दे रखा है, क्या त्रिज्या दे रखी है, प्लस ऊंचाई प्लस त्रिज्या को जोड़ना है तो दोस्तों चालीस प्लस चौदह को यहाँ पर क्या कर लीजिए, जोड़ लीजिए। अब यहाँ पे कट गया, देखिए सात से चौदह कट गया, दो बार कट गया, ठीक है, और दो इंटू दो कितने हो गए, चार, तो चार इंटू बाईस इंटू चौवन, इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपका सीधा सा राइट आंसर आ जाएगा, वो है चार हज़ार सात सौ बावन, चार हज़ार सात सौ बावन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर अपना तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये पांच प्रश्न मैथ से संबंधित थे और अगर अब आगे के जो पांच प्रश्न आएंगे वो दोस्तों रीजनिंग से संबंधित आएंगे, ठीक है, बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग मित्रों यहाँ पर अपन चल रहे हैं। देखिए ए बी सॉरी ए और बी सी की बेटियां हैं। दोस्तों ए और बी है ये किसकी बेटियां हैं, तो दोस्तों ये सी की बेटियां हैं। सी डी की बेटी है, सी है ये दोस्तों किसकी बेटी है, डी की बेटी है। ई डी का बेटा है, ई है वो डी का क्या है, बेटा है, ठीक है। तो ई ए से किस प्रकार संबंधित है, ई ए से किस प्रकार संबंधित है, तो दोस्तों यहाँ पर सीधा सा क्या हो जाएगा, इसमें मामा भांजी का दोस्तों क्या होगा, रिश्ता होने वाला है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है ए का ई क्या है, मामा है, ठीक है। ये दोनों भाई बहन हो गए, ई और सी, सॉरी ई और सी, ठीक है, ये दोनों भाई बहन हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, मामा भांजी का रिश्ता हो गया, तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किसी कूट भाषा में पेंसिल को 59 के रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में इरेजर को यानी कि इरेजर को किस रूप में लिखा जाएगा। तो दोस्तों इरेजर को किस रूप में लिखा जाएगा वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए यहाँ पर पेंसिल के जो जो कोड दे रखे हैं उन सभी को अपने को क्या करना है, जोड़ना है। पी कितने नंबर पर आता है, सोलह नंबर पे, प्लस ई कितने नंबर पर आता है, पाँच नंबर पे, एन एन दोस्तों आता है चौदह नंबर पे, प्लस सी है वो तीन नंबर पे, और आई है ये दोस्तों नौ नंबर पे, और दोस्तों यहाँ पे एल है ये बारह नंबर पे। तो इनको सभी को जोड़ा तो दोस्तों क्या आ गया, फिफ्टी नाइन आ गया। अब अपने को दोस्तों यहाँ पर भी ठीक उसी प्रकार यहाँ पर इरेजर दे रखा है, इसको भी अपने को जोड़ना है। तो ई कितने नंबर पर आ रहा है, पाँच नंबर पे, आर है ये अठारह नंबर पे आ रहा है, ठीक है, और ए है वो एक नंबर पे, एस है ये दोस्तों उन्नीस नंबर पे, ई है वो दोस्तों पाँच नंबर पे, और आर है वो अठारह नंबर पे। इन सभी को जोड़ेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, छियासठ आ जाएगा, और यही अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, विकल्पों में उस शब्द का चयन करें जो दिए गए शब्दों के सेट से सबसे अधिक समानता रखता हो। देखिए, हिरण, गाय, जिराफ, हिरण, गाय, जिराफ, ये दोस्तों सभी क्या हैं, ये शाकाहारी पशु हैं, ठीक है। और इनके समान जो सही विकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है घोड़ा। घोड़ा क्या है, शाकाहारी है, ठीक है। बाकी सिंह है, लकड़बग्घा और सारक ये तीनों मांसाहारी है। राइट आंसर इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 49 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित वर्गों के बीच संबंध का सबसे सर्वोत्तम निरूपण करने वाले वेन आरेख का अपने को यहाँ पर क्या करना है, चयन करना है। फल, सब्जी, अमरूद, फल, सब्जी, अमरूद यहाँ पर दे रखा है दोस्तों। देखिए अमरूद है ये फल के अंतर्गत आता है और सब्जी फल के अंतर्गत नहीं आती है, तो यहाँ पर डायग्राम बनेगा दोस्तों चौथा नंबर का। राइट आंसर इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए पचास नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर देखिए अपने को बताना है कि कौन सा उत्तर सही होगा। यहाँ पर देखिए इन चार ऑप्शनों में से अपने को क्या करना है, उत्तर देना है। प्रश्न बाद में आगे मिलेगा आपको, तो सबसे पहले अपने को ये चार ऑप्शन देख लेने हैं, ठीक है दोस्तों। देखिए प्रश्न में ले चलता हूँ मैं आपको, सॉरी पांच ऑप्शन दे रखे हैं। आगे देखिए एम का पिता कौन है, तो दोस्तों क्या इन दोनों से उत्तर आ जाएगा या नहीं आ जाएगा, ठीक है, या केवल एक से ही एक ऑप्शन से उत्तर आ जाएगा या दोनों ऑप्शन से उत्तर आएगा या दूसरे नंबर के ऑप्शन से उत्तर आएगा, ये अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। देखिए एम का पिता कौन है वो बताना है। ऑप्शन में देखिए ए और बी भाई है दोस्तों, ए और बी है वो क्या है, भाई है, ठीक है। बी की पत्नी एम की पत्नी की बहन है, बी की पत्नी है ये एम की पत्नी की बहन है, ठीक है। तो दोस्तों अब अपने को यहाँ पर क्या बताना है कि एम के पिता का, एम का पिता का दोस्तों अपन यहाँ पे ज्ञात करने कर ही नहीं सकते इन दोनों ऑप्शनों को मिलाकर भी, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, देखिए यदि दोनों फर्स्ट और सेकंड के तथ्य मिलाकर भी उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं है, तो यहाँ पर अपना चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है। देखिए अब अपना राजस्थान कला संस्कृति के पांच प्रश्न यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले, ठीक है। देखिए राजस्थान में निम्न में से कौन सा नृत्य केवल पुरुषों द्वारा किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कच्ची घोड़ी नृत्य, ये पुरुषों द्वारा किया जाता है शेखावाटी क्षेत्रों में। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सुमेलित करना है, एक तरफ पुस्तक है दूसरी तरफ लेखक है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अपने को बताना है कि कौन सी पुस्तक के लेखक हैं वो दोस्तों कौन है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए हम्मीरायण, हम्मीरायण पुस्तक के जो लेखक हैं वो दोस्तों कौन है? तो वो है दोस्तों भांडू व्यास। कौन है? भांडू व्यास, ये हम्मीरायण पुस्तक के लेखक हैं। यहाँ पे देखिए वीरमायण, वीरमायण पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसके लेखक हैं बादर। कौन है? बादर। देखिए रघुनाथ रूपक के जो लेखक हैं वो कौन है? रघुनाथ रूपक के लेखक हैं वो है दोस्तों मच्छाराम सेवक, मच्छाराम सेवक हैं, ठीक है। और किरतार बावनी के जो लेखक हैं वो है दोस्तों दुस्साडा। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है चार एक दो तीन, चार एक दो तीन, चार एक दो तीन, इसका अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए फिर सुमेलित करना है, एक तरफ मंदिर है दूसरी तरफ जिला है, अपने को बताना है कि कौन सा मंदिर कौन से जिले में स्थित है। देखिए कामेश्वर मंदिर है ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये पाली में है। कहाँ पर है? पाली में है दोस्तों ये, ठीक है। शीतलेश्वर मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों ये झाल-, झालावाड़ में है। पीपला माता मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों ये जोधपुर में है। और नीलकंठ का मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों ये अलवर में है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा D C B A, D C B A. तो यहाँ पर अपना, अ, राइट आंसर आप कर लेना, डी सी बी ए अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए किस नरसंहार को राजस्थान का जलियांवाला हत्याकांड कहा जाता है? किस नरसंहार को राजस्थान का जलियांवाला हत्याकांड कहा जाता है? ये अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा? तो वो है नीमूचना। तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नीमूचना इसका राइट आंसर। पचपन नंबर प्रश्न इसमें देखिए, अकबर ने किसको शिष्टमंडल का अंतिम नेतृत्व करने के लिए प्रताप के पास भेजा ताकि वह शांतिपूर्वक अधीनता स्वीकार कर सके? अकबर ने किसको शिष्टमंडल का अंतिम नेतृत्व करने के लिए प्रताप के पास भेजा ताकि वह शांतिपूर्वक अधीनता स्वीकार कर सके? तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है टोडरमल। यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, टोडरमल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना। प्रताप के पास में भेजा था ताकि शांतिपूर्ण अधीनता स्वीकार कर सके, ठीक है। और सबसे जो अंतिम में गया था, ठीक है, वो था दोस्तों जगन्नाथ कछवाहा, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों जो चार शिष्टमंडल भेजे थे जिसमें चौथा नंबर का आ, गया था टोडरमल। एक ट्रिक है जिसके माध्यम से आप याद रख सकते हैं, जय मा भय टो, ठीक है, जमा भटो, ये क्रम है दोस्तों अकबर के पास में, यानी अकबर ने महाराणा प्रताप के पास जो शिष्टमंडल भेजे थे, चार शिष्टमंडल, ठीक है।
जिसमें से क्रम वाइज अगर कोई पूछे तो ये क्रम वाइज है। एक बहत्तर में गया था, यानी कि एक पंद्रह सौ बहत्तर में गया था, बाकी तीन पंद्रह सौ तिहत्तर में गए थे, ठीक है। जय का मतलब होता है जलाल खां, माँ का मतलब होता है मान सिंह, भय का मतलब होता है भगवान दास और टो का मतलब होता है टोडरमल, ठीक है। सबसे अंतिम में कौन गया था? टोडरमल गया था। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अब दोस्तों आगे अपन जो पंद्रह प्रश्न करेंगे, ये दोस्तों भारतीय इतिहास, भारतीय ज्योग्राफी, विश्व का इतिहास से संबंधित ये प्रश्न होंगे, ठीक है। इसके पंद्रह प्रश्न पूछे जाएंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे छप्पन नंबर का प्रश्न है, विशाखदत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु है। तो दोस्तों मुद्रा राक्षस की जो विषय वस्तु है वो क्या है? तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? मुद्रा राक्षस की जो विषय वस्तु है वो है चंद्रगुप्त मौर्य के समय में राज दरबार की दुर्भिसंधियों के बारे में दोस्तों ये है मुद्रा राक्षस में। यानी कि सीधा सा मैं आपको बोलूं कि मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन से संबंधित घटनाओं का उल्लेख मिलता है। राइट आंसर हो जाएगा वो है चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक राजनीतिक विचार की शुरुआत की, वह था, वो राजनीतिक विचार कौन सा था? वो था दोस्तों स्वराज्य। कौन सा था? स्वराज्य था। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अट्ठावन नंबर का प्रश्न है, निम्न में से किन अफसरों की हत्या पंद्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को कोटा की विद्रोही राजकीय सेना ने की थी? दोस्तों आप सभी को पता है कि कोटा में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो नेतृत्व है वो दोस्तों जयदयाल और मेहराब खान ने किया था, ठीक है। और दोस्तों इस विद्रोही राजकीय सेना ने कुछ अंग्रेज अफसरों की हत्या कर दी थी, वो कौन-कौन थे वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए मेजर मॉरिसन इनकी हत्या नहीं की थी, डॉक्टर सेडलर इनकी हत्या की थी, मेजर बटन इनकी भी हत्या की थी, कैप्टन सोवर्स इनकी हत्या नहीं की थी। दोस्तों मैं आपको सीधा सब बताऊं, देखिए यहाँ पर इन दोनों की हत्या नहीं की, इनके अलावा दो व्यक्ति और थे जिनकी भी हत्या है वो की गई थी, एक सॉरी तीन व्यक्ति और थे इनके अलावा, टोटल पांच इन अफसरों की हत्या की गई थी। नंबर एक मेजर बटन, नंबर दो डॉक्टर सेडलर, नंबर तीन दोस्तों फ्रैंक, फ्रैंक नाम था दोस्तों, ठीक है। और चौथा था दोस्तों इसमें ऑर्थर, क्या नाम था दोस्तों? ऑर्थर या आर्थर अब आप, आप बोल सकते हैं, ठीक है। और पांचवा था दोस्तों डॉक्टर कोटम, डॉक्टर कोटम, ठीक है। इन पांचों की दोस्तों हत्या है वो की गई थी। अब ये बाकी के तो ऑप्शन में दे नहीं रखे, तो अपना इसमें बी और सी दोनों सही है, यानी कि सही कोट का अपने को यहाँ पर चयन करना था, तो बी और सी किस में है? दो नंबर के ऑप्शन में है, और यही अपना राइट आंसर हो जाएगा।
आगे देखिए, मौलाना आज़ाद की पुस्तक है, यानी कि प्रमुख पुस्तक है, मौलाना आज़ाद की प्रमुख पुस्तक है तो वो कौन सी है? तो दोस्तों इंडिया विंस फ्रीडम, ये मौलाना आज़ाद की क्या है, पुस्तक का नाम है। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर साठ नंबर का प्रश्न है, दांडी यात्रा शुरू हुई थी। दोस्तों दांडी यात्रा शुरू हुई थी, ये शुरू कब हुई थी? ये दोस्तों 12 मार्च 1930 को ये शुरू हुई थी दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कंपनी अधिकारी जिसकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कोटा में हत्या कर दी गई थी वह था। कंपनी अधिकारी जिसकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कोटा में हत्या कर दी गई थी तो वो कौन था? राइट आंसर हो जाएगा, बताया था अभी आपको मेजर बटन। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ये कोटा का पॉलिटिकल एजेंट था, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर बासठ नंबर का प्रश्न है, मुगल काल में रचित ग्रंथ है गंगा लहरी के लेखक कौन थे? दोस्तों गंगा लहरी के लेखक है वो कौन थे? तो वो थे पंडित जगन्नाथ। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा पंडित जगन्नाथ। आगे देखिए तिरसठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए महजर नामक दस्तावेज का पाठ है जिसके माध्यम से अकबर ने धार्मिक मामलों में सर्वोपरि निर्णायक की भूमिका ग्रहण की थी, निम्न में से किस ग्रंथ में मिलता है? महजर नामक दस्तावेज का पाठ है जिसके माध्यम से अकबर ने धार्मिक मामलों में सर्वोपरि निर्णायक की भूमिका ग्रहण की थी, निम्न में से किस ग्रंथ में मिलता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मुतखबा उत तवारीख। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए चौंसठ नंबर प्रश्न है, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना की थी जब वे, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना की थी जब वे दोस्तों जब वे जहाज से इंग्लैंड यानी कि जहाज से इंग्लैंड से दक्षिणी अफ्रीका यात्रा कर रहे थे उस समय दोस्तों इन्होंने हिंद स्वराज की रचना की थी। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? तो दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल कांग्रेस के अध्यक्ष उन्नीस सौ इकतीस में बने थे। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर।
छियासठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राज्य का पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ बनाया जा रहा है? बताइए, राज्य का पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज है वो कहाँ बनाया जा रहा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है झालाना जयपुर में बनाया जा रहा है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए, पटियाला में आयोजित राष्ट्रीय पैरा तीरंदाजी प्रतियोगिता में राजस्थान के स्वर्ण पदक विजेता श्याम सुंदर स्वामी का संबंध किस जिले से है? बताइए, यहाँ पर देखिए पैरा तीरंदाजी प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक विजेता श्याम सुंदर स्वामी का संबंध किस जिले से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इनका संबंध बीकानेर जिले से है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए, भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत किन जिलों की सीमा पर देश की पहली इमरजेंसी एयर स्ट्रिप तैयार की गई है? भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत किन जिलों की सीमा पर देश की पहली इमरजेंसी एयर स्ट्रिप तैयार की गई है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बाड़मेर जालोर। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए 69 नंबर का प्रश्न है, आईसीएआर ने राजस्थान के किन किसानों को नस्ल संरक्षण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया? आईसीएआर ने राजस्थान के किन किसानों को नस्ल संरक्षण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सुरेंद्र अवाना और दोस्तों डॉक्टर देवाराम पंवार। ठीक है, तो यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ए और स दोनों इसमें क्या है, सही है, इन दोनों को पुरस्कार मिला है दोस्तों ये। ठीक है, नेक्स्ट सत्तर नंबर का प्रश्न है, कविता संग्रह नूह की नाव के लिए भारत भूषण अग्रवाल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? भारत भूषण अग्रवाल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें देवेश पथसारिया को। देवेश पथसारिया को दोस्तों ये पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट आगे देखिए, चूरू के पंडित भवानी शंकर का हाल ही में निधन हो गया है, इनका संबंध किस संगीत कला से था? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इनका जो संबंध है वो पखावज वादक से था। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे राजस्थान के नए मुख्य सचिव बनाए गए हैं। तो दोस्तों राजस्थान के नए मुख्य सचिव कौन है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों सुधांश पंत। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सुधांश पंत। नेक्स्ट आगे देखिए, सोलहवीं राजस्थान विधानसभा में उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी के बाद राज्य के मंत्रिपरिषद में शामिल होने वाले ए, शामिल होने वाले एकमात्र महिला है, बताइए कौन है वो? मंत्रिपरिषद में एकमात्र महिला शामिल है दिया कुमारी के बाद में, तो वो कौन है? तो वो है दोस्तों मंजू बागमार। ठीक है, मंजू बागमार। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान कृषि अनुसंधान संस्थान दुर्गापुर जयपुर में दो दिवसीय श्री अन्न सम्मेलन का शुभारंभ किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो किया दोस्तों डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा। डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय ने बुडादीत के सूर्य मंदिर को धार्मिक पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने के सैद्धांतिक रूप से चयनित किया, यह किस जिले में है? तो दोस्तों ये कौन से जिले में है? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ये कोटा में है। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको 30 नंबर का मॉडल पेपर है वो कंप्लीट करवा दिया है। अगर आपने पिछले मॉडल पेपर अगर नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, फ़र्स्ट Grade Model Paper 2024 के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपर का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।